जी, पंचकुला स्थित सीबीआई की विशेष अदालत ने आज जो फैसला सुनाया है रणजीत सिंह मर्डर केस में, हम उसका स्वागत करते हैं और बिल्कुल अदालत का यह जो निर्णय है जिसमें रणजीत सिंह हत्याकांड के अंदर डेरा प्रमुख गुरमीत सिंह और उसके साथ जितने भी को एक्यूज्ड हैं सभी को दोषी करार दिया गया है। 12 अक्टूबर को अदालत इसमें सजा का ऐलान करेगी और ये एक स्वागत योग्य कदम है। हम अदालत का धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने इस मामले के अंदर, क्योंकि काफ़ी समय से लंबित चला आ रहा था ये मामला, करीब करीब 19 साल से लंबित है यह मामला। वर्ष 2002 की घटना थी और 2021 में आज ये फैसला आया है, तो पीड़ित परिवार के लिए भी ये एक राहत भरा फैसला है। और मेरा ये मानना है कि इस मामले में क्योंकि इतने समय से लंबित था और आज दोषी करार दिया गया है, तो हमारी अदालत से ये गुजारिश है कि इन मामलों के अंदर, क्योंकि जो आरोपी है, अपराधी जो है गुरमीत राम रहीम, जो कि एक पावरफुल व्यक्ति था और आदतन अपराधी था, क्योंकि अब ये अदालत में साबित हो चुका है। रेप के मामलों में, हत्या के मामलों में पहले वो सजा याफ्ता है और एक हत्या के मामले में अब फिर उसे दोषी करार दिया गया है। एक अन्य मामला जो है साधुओं को नपुंसक बनाए जाने का, वो भी अदालत में क्योंकि लंबित है, तो एक आदतन अपराधी होने की वजह से हम ये अदालत से गुजारिश करते हैं कि गुरमीत राम रहीम को कैपिटल पनिशमेंट दी जाए, उसे फांसी की सजा सुनाई जाए, ताकि आ, लोग जो है वो नसीहत लें, आने वाली पुश्तें भी याद रखें कि अपनी पावर का इस्तेमाल करके लोगों को अंधी आस्था के नाम पर आ, उनको उनका शोषण करके किस तरीके से कानून के साथ खिलवाड़ किया जाना जो है वो छोटा मोटा अपराध नहीं है, ताकि आने वाले पुश्तें याद रखें और इस तरह का अपराध न करें। तो आ, दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि रणजीत सिंह के फादर जोगिंदर सिंह एक बुजुर्ग व्यक्ति थे, उन्होंने इस सारे मामले की पैरवी की। वो क्योंकि उस वक्त रणजीत के बेटे जो हैं वो बहुत छोटे थे, आठ साल की उम्र में, तो रणजीत सिंह के फादर जोगिंदर सिंह अपनी बुजुर्ग अवस्था में अपने इकलौते बेटे को खो देने के बाद न्याय की बाट जोहते रहे, लंबा समय न्याय के लिए संघर्ष करते रहे और उनकी बूढ़ी आंखें न्याय को देखते देखते, न्याय की बाट देखते देखते आखिरकार वो इस दुनिया को अलविदा कह गए। और अच्छा होता कि आज उनके रहते रहते ये फैसला।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।